नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी, लेकिन उसको और भी अच्छा चलाने के लिए रोज़ हम आ जाते हैं रोज़ शाम के सात बजे आपके लिए वीडियो लेकर, और फिर इसी वीडियो के आधार पर अगले दिन हम आपका टेस्ट भी लेते हैं। आ, इस वीडियो में जो भी पढ़ाते हैं उसका हमारा एक ऐप है वहाँ पर, तो आप सभी ने उसको ज्वाइन कर लिया होगा, जिन्होंने नहीं किया वो भी कर लेना। और एक दोस्त ने फिर आ, एक दोस्त है तो उसने ये जो मॉडल पेपर है वो आपके लिए बनाकर भेजा है कि इसको भी बता दे, जिसमें ज़्यादातर जो ज़्यादा से ज़्यादा जो विद्यार्थी हैं उनकी हेल्प हो सके। तो आज हम इसको ही देखेंगे, इसके जो सभी प्रश्न हैं उनको हम देखेंगे। ये पीडीएफ मैंने कल ही आपके साथ शेयर कर दी थी अपने ऐप पर, तो आप सभी ने इसको देख भी लिया होगा, लेकिन इसमें कुछ गलतियाँ होंगी तो उनको यहाँ पर अच्छे से करेक्शन कर लेना। देखो यहाँ पर पहला प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी गांधी जी की पत्रिका नहीं है। तो दोस्तों यंग इंडिया उनकी पत्रिका है, हरिजन उनकी पत्रिका है, इंडियन ओपिनियन उनकी पत्रिका है, लेकिन दोस्तों माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ ये उनकी ऑटोबायोग्राफी है, या उनकी आत्मकथाएं, ये पत्रिका नहीं है, ये उनकी किताब है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अब इसमें से ऐसे प्रश्न पूछेंगे, ये चार ऑप्शन दे दिए, अब बताओ सही विकल्प क्या है कि केवल एक और तीन, यानी कि ये पहला और तीसरा, ये राइट मतलब ये तीसरा सही है क्या, तो ये नहीं है, इसमें केवल राइट आंसर थर्ड ही है, तो डी ऑप्शन सही करा है कि केवल तीन ही इसमें आंसर आएगा, ठीक है। ऐसे प्रश्नों की दोस्तों प्रैक्टिस कर लेना, ऐसे प्रश्न आपसे वहाँ पर पूछेंगे। माय गांधी पुस्तक के लेखक कौन है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा नारायण देसाई। कौन है, तो ये किताबें वगैरह की मैंने एक ही वीडियो में करवाई है, तो आप उस वीडियो को भी जरूर देख लेना। पाँच से दस प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेंगे किताबों से। महात्मा गांधी के अनुसार स्वराज्य किस पर निर्भर करता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आंतरिक शक्ति पर। आपको बताएं गांधी जी में बाहरी शक्ति तो थी नहीं, है ना, तो उनमें एक आंतरिक शक्ति थी जिसकी वजह से वो अंग्रेजों से लड़ सके और उनसे वो बिल्कुल भी नहीं डरे। अब यहाँ पर देखो किसने गांधी जी को अनटू दिस लास्ट जो किताब है वो पढ़ने को दी थी, आ, ये अच्छे से करवाया है और आप सभी को अच्छे से पता भी होगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, मिस्टर पोलक ने। तो जो मिस्टर पोलक था इसने गांधी जी को अनटू दिस लास्ट किताब पढ़ने को दी थी। महादेव देसाई के अनुसार लोकतंत्र में की कभी आ, कमी की कोई जगह नहीं हो सकती। महात्मा गांधी जी मानते थे कि जो लोकतंत्र है ना उसमें इनमें से किसकी जो है कभी भी मतलब कोई जगह नहीं होती, वो आपको बताना है। तो बताइए, जैसे लोकतंत्र होता है ना, इसमें क्या होता है, जनता का शासन होता है, तो इसमें क्या नहीं होना चाहिए, हिंसा नहीं होनी चाहिए, सही बात है, तानाशाही भी नहीं होनी चाहिए। तो ए और बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों लोकतंत्र क्या होता है, जनता का शासन होता है। अब जनता के अनुसार शासन चलेगा तो उसमें हिंसा क्यों चाहिए होगी। गांधी जी अपनी आत्मा का आहार किसे मानते थे, गांधी जी अपनी जो आत्मा है इसका आहार किसे मानते थे, तो उपवास को, और ये बहुत ही ज़्यादा उपवास करते थे। इंग्लैंड में मुद्रा का क्या नाम है, दोस्तों जो इंग्लैंड है ना वहाँ पर रुपयों को क्या कहते थे, जब गांधी जी के समय की बात चल रही है तो वहाँ पर दोस्तों पाउंड कहते थे। का क्या कहते थे, पाउंड कहते थे, ठीक है।
अगला प्रश्न देखिए, अठारह सौ छियानवे में महात्मा गांधी किस स्टीमर से कलकत्ता जाने हेतु रवाना हुए थे? अठारह सौ छियानवे की बात कर रहे हैं दोस्तों, ये एक मिनट, कौन सा स्टीमर था, एक तरीके से जहाज समझ लो, आ, उससे कलकत्ता जाने के लिए रवाना हुए थे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर अपना हो जाएगा अंगोला। और ये भी हम बहुत ही बार इनको करवा चुके हैं, जो पुराने वीडियो थे हमारे, उनमें सभी जहाज़ों के नाम है ना, जैसे असम जहाज आएगा, पी एंड क्यू जहाज आएगा, अंगोला जहाज आएगा, तो इनको भी आपको नाम याद करने हैं, क्योंकि ये पी वाई जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है ना, उनके आधार पर हमने आपको बताया है। ठीक है, अब महात्मा गांधी जी के सबसे बेटे, सबसे जो बड़ा बेटा है उसका नाम क्या था? तो राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? हरि, हरिलाल। यहाँ पर दास नहीं है, हरिलाल। ठीक है, हरिलाल क्या हो जाएगा इनका बड़ा जो बेटा है वो हो जाएगा। फिर छोट, फिर उसके बाद मणिलाल, फिर उसके बाद रामदास और फिर उसके बाद देवदास। ठीक है, तो हरिदास हरिलाल आप याद रखना। अगला प्रश्न देखिए, महात्मा गांधी को किस स्टेशन से रेलगाड़ी से उतार दिया गया था या एक तरीके से इनको बेइज्जत करके बाहर उतार दिया गया था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा पीटर मेरिट्सबर्ग। क्या हो जाएगा दोस्तों? पीटर, इसका पूरा नाम सेंट पीटर मेरिट्सबर्ग है। तो यहाँ से इनको रेलगाड़ी से उतार दिया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, इसको हम कर भी चुके हैं। महात्मा गांधी के अनुसार दरिद्र नारायण का क्या मतलब था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और दरिद्र का मतलब क्या होता है? गरीब, और नारायण का मतलब भगवान, यानी कि गरीबों के भगवान। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा दरिद्रों के नारायण, दरिद्रों के भगवान। अगला प्रश्न देखिए, महात्मा गांधी के द्वारा बताए गए हड़ताल से संबंधित तर्कों से अतर्कसंगत कौन सा है? मतलब इसमें मैंने गलत कौन सा है जो इन्होंने नहीं बताया है वो आपको बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा कि हड़ताल करने वालों के बीच आपसी एकता होनी चाहिए। तो ये, ये क्या अतर्कसंगत कौन सा है? हड़ताल का कारण आयोजित होनी, हड़ताल का कारण आयोजित होनी चाहिए, हड़ताल करने वालों के प्रति हिंसा करनी चाहिए, उद्देश्य विहीन हड़ताल होनी चाहिए। तो इसमें इन्होंने बी ऑप्शन की केवल तीन कथन जो हैं, तीन और जो चार कथन है वो सही है, यानी कि आपसी एकता होनी चाहिए, सॉरी हड़ताल हिंसा और उद्देश्य विहीन होनी चाहिए, सही बात है। ठीक है, तो इसमें राइट क्या है यहाँ पर आप खुद भी बता सकते हो कि भाई एक तो हिंसा होनी चाहिए, तो ये गांधी जी क्यों कहेंगे कि भाई हड़ताल करने के पीछे जो है हिंसा होनी चाहिए हड़ताल में, है ना, तो नहीं कहेंगे, तो ये भी अपना इस, इसके अनुसार सही हो जाएगा। उद्देश्य विहीन हड़ताल होनी, होनी चाहिए, तो ये भी गलत हो जाएगा, मतलब उद्देश्य तो होना चाहिए ना किसी भी हड़ताल करने का, है ना। तो ये तीन और चार गांधी जी के द्वारा हड़ताल के जो इन्होंने तर्क दिए थे उनमें ये नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर ये बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि तीसरा और चौथा कथन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, मशीनों के प्रति महात्मा गांधी जी की क्या प्रतिक्रिया थी? भाई साहब ये तो आज से हद करोगों की इनकी ज़्यादा जो है पक्ष लेते थे, तो जो मशीनीकरण था उनके प्रति इनकी क्या प्रतिक्रिया थी? तो राइट आंसर हो जाएगा कि ये बिल्कुल भी जो है उनसे बचना चाहते थे, मशीनों का उपयोग ये नहीं करना चाहते थे। अगला प्रश्न देखिए, इनको आपको मिलाना है, क्या करना है, इनको आपको मिलाना है। और ऐसे प्रश्नों पर ध्यान देना थोड़ा सा, क्योंकि ऐसे प्रश्नों में आपको टाइम भी लगेगा। तो यहाँ पर देखो ये कह रहा है कि चंपारण, जैसे चंपारण कहाँ पर है दोस्तों, चंपारण कहाँ हो जाएगा अपना, है ना, चंपारण हो जाएगा भारत में, ठीक है। उसके बाद मतलब यहाँ वहाँ पर पेपर में ऐसे कर लेना, फिर इसको कैसे करेंगे देखो। जोहान्सबर्ग कहाँ है, जोहान्सबर्ग अपना हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका में। एफिल टावर कहाँ है, पेरिस और लंदन कहाँ है, ब्रिटेन। अब देखो ए ऑप्शन ए जो है वो किससे मिला हमारा, ए मिला है। अब यहाँ पर इससे कर लेना, ए किससे मिला है, वो मिला है अपन का चार ऑप्शन से। फिर ये बी किससे मिला है, बी मतलब ब, तो बी किससे मिला है अपना, बी मिला नहीं, ए मिला था अपना तीसरे ऑप्शन से, बी अपना मिला है चौथे ऑप्शन से, सी किससे मिला है, सी मिला है अपना पहले ऑप्शन से, और यहाँ पर डी लिख लेते हैं, डी अपना मिला है सेकंड ऑप्शन से, ठीक है। तो इस तरीके से ए चौथे तीसरे ऑप्शन से मिलाएं, कहाँ पर है, एक तो इसमें आ रहा है, एक इसमें आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, और उसके बाद बी अपना मिलाएं चौथे ऑप्शन से, तो चौथा ऑप्शन इसमें है और किसमें भी नहीं है। इसका मतलब ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखो ए तीसरे से मिला था, बी चौथे से मिला था, और स एक से मिला था, और ध सेकंड से मिला था, ठीक है। तो थोड़ा सा समझ के इनको करना ताकि आपके वहाँ पर कोई गलती ना हो। का अर्थ विनय के साथ मना करना है, बताइए इनमें से किसका अर्थ है विनय के साथ में मना करना। तो सब समझ गए होंगे, सविनय अवज्ञा का अर्थ है विनय के साथ में अवज्ञा करना, मतलब मना कर देना कि नहीं नहीं हम नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे। महात्मा गांधी किस भाषा को भारत की राष्ट्रीय भाषा मानते थे? तो बताइए इनमें से कौन सी हो सकती है। उस समय हिंदुस्तानी, हिंदुस्तानी का मतलब हिंदी समझ सकते हो। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, हिंदुस्तानी। अगला प्रश्न देखिए, दक्षिण अफ्रीका ने ही गांधी जी को महात्मा बनाया, ये कथन किसने कहा था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा चंद्रन देव सेन ने। किसने कहा था? चंद्रन देवन सेन ने कहा था कि ये जो आपको बताएं, जब तक ये यहाँ भारत में थे तब तक ये बिल्कुल खड़े भी, वो खड़े होकर बोल भी नहीं सकते थे, लेकिन जब दक्षिण अफ्रीका से वापस आए तो फिर बड़े बड़े आंदोलन करने लगे। इसका मतलब इस पीरियड के दौरान ही ये इन्होंने ये मतलब इतने खतरनाक आदमी बन चुके थे, इसलिए ये कथन कहा गया है। बिहार के नामक किसान ने गांधी जी से चंपारण में आने का आग्रह किया था, तो वो कौन था दोस्तों? राजकुमार शुक्ला था। आप सभी समझ गए होंगे। सविनय अवज्ञा आंदोलन को गांधी जी ने पुनः कब प्रारंभ किया था? आपको बताएं सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में अगर आपने आपकी किताबों में पढ़ा है तो दोस्तों इसको इन्होंने बीच में रोक दिया था जब वो उससे बात नहीं बनी थी, आ, मतलब गांधी इरविन समझौता हुआ था ना, तो उस टाइम पे आ, उसने कहा इरविन ने कि ठीक है हम आपकी शर्तों को मान लेंगे, आप हमारी शर्तों को मान लो। लेकिन दोस्तों ये वहाँ गए गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने और फिर जब वापस आए तो कुछ अलग ही पाया इन्होंने, शर्तों को अंग्रेज़ों ने नहीं माना, तो फिर वापस इन्होंने आंदोलन शुरू कर दिया था। तो वो आपसे डेट सन पूछ रहे हैं कि बताओ कब शुरू किया था, तो याद रखना दोस्तों 1932 में, 31 में ये वहाँ पर गए थे गोलमेज सम्मेलन में। अगला प्रश्न देखिए बीसवां, के आरोप आरोप में गांधी जी को 1922 में सजा सुनाई गई थी। बताइए किसके आरोप में इनको सजा सुनाई गई होगी? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों देशद्रोह। देशद्रोह समझो या राजद्रोह समझो, उस समय राज, राज्य का मतलब अपना देश हो गया ना, तो राजद्रोह इसमें राइट आंसर हो जाएगा, है ना। भाई आप तो जो है अपना जो देश है उसके खिलाफ, क्योंकि राज उस समय कौन किसका था, अंग्रेजों का, तो राजद्रोह का मतलब उस समय ये होता था अंग्रेजों का विरोध करना, है ना, अंग्रेजों का विरोध करना ही राजद्रोह हो गया उस समय, क्योंकि सरकार उन्हीं की थी उस समय। अगला प्रश्न है, गांधी जी को छह साल की जेल सुनाने के सुनाने वाले जज का नाम क्या था? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ब्रूफील्ड। क्या नाम था? ब्रूफील्ड इसका नाम था। सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लेने वाली गांधी जी के साथ प्रथम महिला कौन थी जिन्होंने सविनय यानी कि जो 1930 वाला आंदोलन था दोस्तों उनमें भाग लिया था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहली महिला आपसे पूछ रहा है, तो पहली महिला यहाँ पर हो जाएगी अपनी कमला देवी। क्या हो जाएगा दोस्तों? कमला देवी हो जाएगी। महात्मा गांधी जी का राजनीतिक मौन किस वर्ष हुआ था? एक साल के लिए ये एक तरीके से रुक गए थे राजनीतिक, राजनीति में इन्होंने मौन ले लिया था, तो वो आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा 1925-26, या अगर 25 ऑप्शन में नहीं हो तो 1926। खेड़ा का किसान आंदोलन कब हुआ था? तो इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना 1918 में। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से लाल बाल पाल में शामिल नहीं है, ये भी आपने पढ़ा होगा दोस्तों। लाल यानी लाल बहादुर शास्त्री, बाल गंगाधर तिलक और विपिन चंद्र पाल। तो बताइए, देखो विपिन चंद्र पाल यहाँ रहा, लाल बहादुर मतलब ये तो हो गया, ये तो नहीं है, बाल गंगाधर तिलक ये रहे, और इनमें से कौन सा मिलेगा? लाला लाजपत राय, सॉरी है ना, हाँ ठीक है, तो ये तीनों हो जाएगा और सी ऑप्शन अपना राइट हो जाएगा। कौन नहीं है? तो केसरी सिंह पाल नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, महात्मा गांधी ने किस वर्ष रोलेट सत्याग्रह किया था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1919 में किया था। कब किया था दोस्तों? 1919 में किया था। तो बी ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, ब्रिटिश शासन के द्वारा महात्मा गांधी जी को कौन सी उपाधि दी गई थी? तो कौन सी दी गई थी दोस्तों? केसर ये हिंद की इनको उपाधि दी गई थी। कौन सी दी गई थी? केसर ये हिंद। वर्ष में खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ था। बताइए जो खिलाफत आंदोलन है ये कब शुरू किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा 1919 में ये इसको भी शुरू कर दिया था। तो आगे बढ़े, अगला प्रश्न देखिए, नमक सत्याग्रह में महात्मा गांधी ने नमक को प्रत्येक घर में पाई जाने वाली वस्तु बताया था। बताइए जरूरी, आवश्यक, अपरिहार्य, इन सभी का मतलब एक ही हो गया दोस्तों, ये तीनों ये तो पर्यायवाची हो गए ना, तो डी ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
वर्ष उन, हाँ बिल्कुल 1915 में गांधी जी में कुंभ मेला देखने गए थे। बताइए दोस्तों कहाँ का कुंभ मेला भरा था जिसको 1915 में ये गांधी जी देखने गए थे? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा हरिद्वार। कहाँ पर गए थे? हरिद्वार। गांधी जी के निजी सचिव के रूप में किन्हें जाना जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? महादेव देसाई को जाना जाता है। अगला प्रश्न देखिए, हो गया ये। अगला प्रश्न देखिए, जज का नाम बताना है। उस जज का नाम बताइए जो महात्मा गांधी के राष्ट्रीय आंदोलन और कार्यों से प्रभावित था और उन्हें सुना, सजा सुनाते समय कहा था कि ब्रिटिश सरकार अगर उनकी सजा में कमी करती है तो सबसे ज़्यादा खुश मैं हो जाऊंगा। तो आखिर दोस्तों वो कौन सा जज था, उसका नाम बताइए। तो दोस्तों इनको जिन्होंने छः साल की सजा सजा सुनाई थी, ये ब्रूफील्ड वही था। एक तरीके से समझो यहाँ पर ब्रू लिखना है ना, ब्रू का मतलब ब्रो। अब जो गांधी जी को ब्रो मानता है तो भाई वो वही ऐसी बातें करेगा ना, लेकिन जज है तो जज जज का काम करेगा, इसलिए सजा सुना दी। गांधी जी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इंग्लैंड का जो प्रधानमंत्री था विंस्टन चर्चिल, उसने। संत के रूप में एक फकीर लौट आया है। महात्मा गांधी जी के भारत में आने के समय ये वाक्य किसने कहे थे? संत लौट आया है ये कहा था रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा था। रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा था। रविंद्रनाथ टैगोर ने ही महात्मा की उपाधि गांधी जी को दी थी और गांधी जी ने गुरु की उपाधि, किसकी उपाधि दी थी? गुरु की उपाधि इनको दी थी। मिलान करना है अब आपको कि कौन सा आंदोलन कब हुआ था, तो चलिए मिलान करते हैं यहाँ पर। देखो दोस्तों खिलाफत आंदोलन कब हुआ था? अभी हमने पढ़ा 1919 में। साइमन कमीशन कब आया था दोस्तों? 1928 में। इसको ऐसे मिला दिया। प्रांतीय संसदों के लिए चुनाव कब हुए थे? हमने कल ही पढ़ा था 1937 में, जिसमें कांग्रेस ने छः जीते थे, ठीक है, छः मतलब सीटें जीती थी। फिर मिल मजदूर ये हुआ था 1918 में। तो आप क्या करोगे भाई, जो है ए में क्या आया, ए में कौन सा ऑप्शन अपना सही हो जाएगा? चौथा ऑप्शन। बी में कौन सा हो जाएगा? बी में हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। सी में कौन सा हो जाएगा? सी में यहाँ पर देखो फर्स्ट ऑप्शन। और फिर डी में कौन सा हो जाएगा? डी में अपना हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। और फिर इन्हीं का जो है यहाँ पर दिया गया है, तो वहाँ से आप आराम से कर लोगे। ये देखो यहाँ पर, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगस्त प्रस्ताव किससे संबंधित था? तो ये अगस्त प्रस्ताव किससे संबंधित था? राइट आंसर हो जाएगा भारत छोड़ो आंदोलन से। भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित कुछ कथन दिए गए हैं, तो इन्हीं को आपको बताना है कि इनमें से कौन सा हो जाएगा। जैसे ये सात अगस्त को प्रारंभ हुआ था, तो ये तो गलत बात हो जाएगी। अगला प्रश्न ये कथन है, महात्मा गांधी को तुरंत गिरफ्तार कर लिया, तो ये बात सही है, कर लिया गया था। ये प्रभाव की दृष्टि से उद्देश्य परक नहीं था, तो बिल्कुल इसका उद्देश्य था भाई हम इनको जो अंग्रेज हैं उनको भगा देंगे, तो ये भी अपना क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो बताइए कौन सा कथन मतलब इनमें से कौन सा कौन सा कथन मतलब सही है, सही बताना है। तो ए ऑप्शन सही, मतलब ये तो हो जाएगा ना, ये तो पहला तो गलत है, इसका मतलब डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा कि ये दूसरा और तीसरा क्या है, राइट है। ठीक है, ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। महात्मा गांधी के भारत प्रवास को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो किस किस नाम से? प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में हम मनाते हैं। तो डी ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। अब बताइए कि कौन से देश में गांधी जी से पगड़ी उतारने के लिए कहा गया था? तो ये तो बच्चों वाला प्रश्न हो गया, दक्षिण अफ्रीका में। आपको तो ये भी पता है कि कहाँ पर कहा गया था। अगला प्रश्न देखिए, उत्तर प्रदेश के किस जिले में चौरी चौरा कांड हुआ था जिसके चलते असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया गया था? तो कौन सा जिला था? गोरखपुर जिला था। गांधी जी के अनुसार वो आ, मतलब पाप युक्त हैं जो ये अनुमति देता है कि एक देश दूसरे देश को लूट ले। अगर ऐसा कोई आ, मतलब ऐसा ऐसी बात करता है तो वो क्या है, पाप युक्त हैं। तो बताइए ऐसा गांधी जी ने किसके संबंध में कहा था? तो अर्थशास्त्र के संबंध में कहा था। किसके साथ, किसके लिए कहा था इन्होंने? अर्थशास्त्र के संबंध में कहा था। आप इसको स्किप कर सकते हो। अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी ने सबसे ज़्यादा बल किस पर दिया था? तो आपको बताएं गांधी जी बार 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 किस शब्द पर बल देते थे? तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा कि भाई हिंसा मत करो, अहिंसा। गांधी जी के रचनात्मक कार्यों में शामिल नहीं था। तो इनके रचनात्मक कार्यों में बताइए इनमें से कौन सा शामिल नहीं था, जो काम इन्होंने मतलब नहीं किया या बहुत कम किया हो, नाम मात्र का किया हो। तो राइट आंसर हो जाएगा मदिरा की अनुमति। ये इन्होंने ये थोड़ी ना कहा था कि भाई आप मदिरा का सेवन करो, तो राइट आंसर हो जाएगा। वैष्णव जन तो तेने कही है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये भी हमारी eBook में हमने कवर किया है, लगभग सभी किए हैं। तो, तो जो वैष्णव जन है, वैष्णव जन तो तेने कही है, आपको बताएं गांधी जी की जयंती पर ये भजन भी आपको सुनाया जाता होगा। तो ये जो भजन है इसके आखिर गायक कौन है दोस्तों? ये पहली बार एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा गया था। तो राइट आंसर हो जाएगा नरसिंह मेहता। कौन है दोस्तों? नरसिंह मेहता इसके क्या हो जाएंगे, राइटर हो जाएंगे, गायक हो जाएंगे सॉरी। अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी ने एकमात्र साम्राज्य की संज्ञा किसे दी थी? बताइए साम्राज्य की संज्ञा किसे दी थी कि यही एकमात्र साम्राज्य है? तो हो जाएगा अपना प्यारा भारत। अगला प्रश्न देखिए, महात्मा गांधी द्विराष्ट्र सिद्धांत के थे। बताइए द्विराष्ट्र जो सिद्धांत थे, क्या गांधी जी चाहते थे क्या कि भाई गांधी जी जो हैं कि दो राष्ट्र बने, भारत पाकिस्तान ऐसे कुछ करके, तो ये चाहते थे क्या? तो बिल्कुल जो है नहीं चाहेंगे, ये बिल्कुल विरोधी थे इसके। महात्मा गांधी भारत को कौन सी भूमि मानते थे? बताइए भारत को ये कौन सी भूमि मानते थे? तो राइट आंसर अपना हो जाएगा कर्म भूमि। क्या मानते थे इसको? कर्म भूमि ये मानते थे। अड़तालीसवां प्रश्न देखिए, गांधी जी सच्चे लोकतंत्र में किसको महत्वपूर्ण इकाई मानते थे कि भाई लोकतंत्र में तो ये जरूरी ही जरूरी होना चाहिए। तो आपको बताएं इन्होंने जो लोकतंत्र है वो कि भाई गांव जो है अपना, पहले गांव का विकास होना चाहिए तो अपने आप देश का विकास हो जाएगा। और इसीलिए फिर आपको बताइए जो पंचायती राज व्यवस्था है ये हमारे संविधान में जोड़ी गई थी, अदरवाइज ये स्टार्टिंग में नहीं थी। तो महात्मा गांधी का एक तरीके से वो सोच मान सकते हो। महात्मा गांधी किसी कार्य को प्रायश्चित के रूप में करने के लिए क्या करते थे? मतलब किसी भी कार्य का इनको प्रायश्चित करना हो तो वो कैसे करते थे? तो राइट आंसर अपना हो जाएगा उपवास करके। महात्मा गांधी को एक वर्ष की भारत की यात्रा करने की जो सलाह है वो किसने दी थी? इसको कितनी बार कह चुके हैं। तो ये जो इनके पॉलिटिकल गुरु थे गोखले जी, उन्होंने। महात्मा गांधी के बीमार होने के समय उनकी जो देखभाल है वो कौन करते थे? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डॉक्टर जीवराज मेहता। कौन करते थे? डॉक्टर जीवराज मेहता करते थे। ये कौन थे? एक डॉक्टर थे। अगला प्रश्न देखिए, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का सबसे पहले उपयोग जिस स्थान पर किया था वो कौन सा था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? South Africa. लेकिन इसमें क्या है ना, साउथ अफ्रीका नहीं दे रखा, तो फिर क्या बताओगे? हमने पढ़ा था कि सत्याग्रह का जो सबसे पहले प्रयोग किया था वो चंपारण में किया था। अगर यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन में दे देता दक्षिण अफ्रीका तो क्या बढ़ते? दक्षिण अफ्रीका। लेकिन यहाँ पर दे देता कि भारत में कब किया था तो फिर क्या करोगे? मतलब कहाँ किया था? चंपारण। महात्मा गांधी गोखले के साथ पूना पहुंचे थे, ये स्थान वर्तमान में कहाँ पर है? तो प्रत्येक स्टूडेंट इसका जवाब दे सकता है कि ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र में, पुणे महाराष्ट्र में। राजकोट में गांधी जी कहाँ पर गए थे? तो राज राजकोट में गांधी जी कहाँ गए थे? राजकोट में गांधी जी कहाँ गए थे? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? शांति निकेतन। राजकोट से गांधी जी कहाँ गए थे? शांति निकेतन। ऐसे कर देना आप इसको। कालेलकर के नाम से मशहूर कौन थे? तो कालेलकर के नाम से मशहूर कौन थे? मतलब काका साहब कोई कालेलकर कहते थे, काका कालेलकर हमने किया था ना, वही है। गांधी जी ने लक्ष्मण झूला जिस स्थान पर देखा था, ये भी जब फर्स्ट टाइम एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था कि बताइए जो लक्ष्मण झूला है ये गांधी जी ने कहाँ पर देखा था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? हरिद्वार में। I think ये गलत हो सकता है। जब गांधी जी गए थे, अभी इसको हम आगे की जो अभी इसका जो प्रश्न है वो अपन ने नहीं किया है, अपनी जो eBook है उसमें ये प्रश्न आगे आएगा, ठीक है, तो इसको अभी स्किप कर सकते हो। सत्याग्रह आश्रम की स्थापना कब हुई थी? तो 1915 में। 1915 में इन्होंने क्या कर दी थी? सत्याग्रह जो आश्रम था उसकी स्थापना कर दी थी। अगला प्रश्न देखिए, नील का दाग का संबंध किससे है? नील का दाग का जो संबंध है वो किससे है? तो इसका राइट आंसर अपना हो जाएगा चंपारण। नील का आंदोलन कहाँ पर हुआ था? चंपारण। अगला प्रश्न है, बारदोली किसान सत्याग्रह का जो नेतृत्व है वो किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल है। कोचरब आश्रम कहाँ था? ये भी प्रश्न पूछा गया है दोस्तों, इसको भी अच्छे से याद करें। कोचरब जो आश्रम है ना ये अहमदाबाद में ही है, इसकी भी स्थापना गांधी जी करते हैं, कोचरब आश्रम की भी। गांधी जी के अनुसार हिंदू धर्म की जो मुख्य वस्तु है वो क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गो रक्षा करना। अगला प्रश्न है, राष्ट्र का आरोग्य गांधी जी ने किसको माना है? राष्ट्र का जो आरोग्य है और वो गांधी जी किसको मानते हैं? तो गांधी जी मानते हैं यहाँ पर आहार को, स्वच्छता को, इनको मानते हैं ना। स्वच्छता को लेकर तो कितना जो है ये लगे रहे थे। किन मुख्य चीज़ों को लेकर गांधी जी के मन में गहरा तिरस्कार रहा था, तिरस्कार था कि भाई इनको तो जो है छूना भी नहीं है। तो आपको बताएं इसको भी, इसको भी, किसको भी ये नहीं छूना चाहेंगे, तो डी ऑप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा। महात्मा गांधी ने निचली जातियों को तिरस्कार करने के बजाय उन्हें क्या कहा था? तो आपको बताएं जो हरिजन शब्द है ये गांधी जी ने ही दिया था। हरिजन पहले जो है हरिजन नहीं कहते थे, लेकिन ये इन्होंने दिया था। हरिजन का मतलब भगवान के व्यक्ति। बारह वर्ष तक गांधी जी ने गुजराती में शिक्षा पाई थी, गुजराती में शिक्षा पाई थी। तो ये उनकी क्या थी दोस्तों? राष्ट्रभाषा, राजभाषा, क्षेत्र भाषा, मातृभाषा, क्या है, क्या हो जाएगी ये? राइट आंसर हो जाएगा ये उनकी क्षेत्र भाषा गुजराती। ये यहीं के थे, आपको पता है। महात्मा गांधी के अनुसार बच्चों की पूरी शिक्षा कैसी होनी चाहिए? बताइए जो पूरी शिक्षा है वो कैसी होनी चाहिए? वो आत्मनिर्भर, स्वावलंबी, भोगी, उपयुक्त सभी। इनमें से क्या राइट आंसर हो जाएगा? इनमें से राइट आंसर हो जाएगा कि आत्मनिर्भर वाली जो शिक्षा है वो इनकी होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को हो जाएगा। तो दोनों ऑप्शन अपने करेक्ट हो जाएंगे। दांडी मार्च या दांडी यात्रा कब समाप्त हुई थी? तो आपको पता है बारह मार्च को तो ये चले थे और छः अप्रैल को ये रुके थे। तो छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो बी ऑप्शन इसमें क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो दोस्तों आपको बताएं जीरो एक दो हमने ऐसे बताया था। तो पहला गोलमेज सम्मेलन, फिर दूसरा। तो उन्नीस सौ इकतीस में क्या हुआ था? दूसरा जो गोलमेज सम्मेलन है वो खत्म हुआ था, मतलब हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले एकमात्र जो भारतीय हैं वो थे doctor B R Ambedkar. Congress का हरिपुरा जो अधिवेशन था ये कब हुआ था? कांग्रेस का जो हरिपुरा अधिवेशन है ये आपको बताना है कब हुआ था। और ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें सुभाष चंद्र जो बोस हैं वो अध्यक्ष बने थे। फिर उनतालीस में हुआ, वहाँ के भी यही अध्यक्ष बने थे, याद रखना। दूसरे विश्व युद्ध का जो कालखंड है, यानी कि दूसरा विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ वो आपको बताना है। तो दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस तक दूसरा विश्व युद्ध चला था, यह भी पूछा गया प्रश्न है। मुस्लिम लीग ने अपना जो प्रस्ताव है पाकिस्तान के लिए वो कब रखा था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ चालीस में। या इसको इनडायरेक्टली पूछेंगे कि बताओ पा-, अलग पाकिस्तान का जो प्रस्ताव है वो कब रखा? उन्नीस सौ चालीस में। आंदोलन सही मायने में एक जन आंदोलन था। बताइए किस आंदोलन की ये बात कर रहे हैं कि वो ना जन आंदोलन था, मतलब पूरी जो जनता है लगभग उन्होंने सभी ने बढ़ चढ़कर उसमें भाग लिया था। तो ये क्या हो जाएगा अपना भारत छोड़ो आंदोलन। वर्ष उन्नीस सौ बयालीस में मिशन भारत आया था। कौन सा मिशन उन्नीस सौ बयालीस में भारत आया था? तो वो दोस्तों क्रिप्स मिशन, क्रिप्स प्रस्ताव, ये जो है भारत आया था। मिलान करना है।